नमस्कार, छत्तीसगढ़ एक्सप्रेस देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ बुशरा। और सबसे पहले खबर की बात करेंगे जहां छत्तीसगढ़ में मानसून का आगमन हो चुका है, जिसमें दस दिन लेट बस्तर पहुंचे मानसूनी बादल पच्चीस जून तक पूरे प्रदेश में सक्रिय हो जाएंगे। उड़ीसा पार कर मध्य छत्तीसगढ़ होते हुए मानसून मध्य प्रदेश पहुंच चुका है। दक्षिण बस्तर में आज अगले चौबीस घंटों में भारी वर्षा होने की संभावना है। मौसम विभाग ने इसकी आशंका जताई है। मौसम विभाग ने दंतेवाड़ा, sukma, बीजापुर, बिलासपुर, रायगढ़, कोरबा, गरियाबंद, धमतरी, कोंडागांव, कांकेर और नारायणपुर में अति बारिश होने की संभावना जताई है।
में मानसून है प्रवेश कर चुका है। पूरे बस्तर डिवीजन, durg संभाग के दक्षिणी भाग, रायपुर के दक्षिणी भाग में मानसून सक्रिय हो चुका है। आने वाले चौबीस घंटे में देखा जाए तो प्रदेश में अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने या गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ अंधड़ चलने और वज्रपात होने की भी संभावना है। साथ ही साथ एक दो स्थानों पर भारी वर्षा भी होने की संभावना बनी हुई है।
और इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ स्वरा संवाददाता दिलीप हमारे साथ जुड़ गए हैं। दिलीप, मौसम विभाग ने आने वाले समय में बारिश को लेकर आशंका जाहिर की है, किस तरीके से प्रभाव पड़ेगा बारिश का?
जी बिल्कुल बुशरा।
जी बिल्कुल बुशरा, काफी लोगों को इंतजार था। मानसून आमतौर पर छत्तीसगढ़ की बात करें तो तीस जून तक प्रवेश कर जाती है, लेकिन इस बार करीब दस दिन लेट रहा और कल ही देर शाम तक बस्तर पहुंचे और बस्तर में काफ़ी बारिश हुई है। और बस्तर के बाद आज और कल रायपुर में भी जिस तरह से बादल छाए हुए हैं तो काफ़ी बहुत से इलाकों में बारिश होने के आसार जताए गए हैं मानसून विभाग की तरफ से। और मौसम विभाग ने बहुत जगह पर खास करके बस्तर के जो क्षेत्र है, बीजापुर, sukma, नारायणपुर जैसे जगहों पर भारी बारिश की चेतावनी भी जारी की है। इसके अलावा durg संभाग, रायपुर संभाग के भी बहुत सारे क्षेत्र में बारिश की संभावना जताई गई है। तो कुल मिलाकर इस बार दस दिन लेट रहा मानसून, क्योंकि वो बिपरजॉय जो चक्रवात आया था इसकी वजह से लेट हुआ है पूरे देश में, और केरल में ही पाँच दिन लेट से मानसून पहुंचा था, इसलिए लगातार जिस तरह से परिस्थितियां निर्मित हुई। लेकिन अब मानसून पहुंच गया है तो लोगों को काफी राहत भी मिली, क्योंकि जून में जिस तरह से गर्मी पड़ रही थी, लगातार पैंतालीस डिग्री के आसपास तापमान चल रहा था औसतन पूरे प्रदेश में, तो इससे काफी राहत मिली है। अब जो तापमान में गिरावट भी आई है, लगातार बादल छाए हैं, करीब तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच चुका है अधिकतम तापमान। तो इस तरह से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। साथ ही साथ उम्मीद की जा रही है कि इस बार अच्छी बारिश होगी ताकि किसानों और खेती के लिए काफी फायदेमंद हो मानसून। और इस मानसून का बेसब्री से लोगों को इंतजार था, बस्तर में पहुंच चुके हैं और रायपुर में भी लगभग मानसून के बादल छा गए हैं और आज देर शाम तक बारिश होने के आसार जताए जा रहे हैं। जी बुशरा।
जी, और इसके अलावा दिलीप, आपसे जानना चाहेंगे आने वाले कितने दिनों तक कौन कौन से जिले ऐसे हैं जहां पर ज्यादा प्रभाव इस बारिश का पड़ सकता है, और अमूमन पहले ये भी अनुमान लगाया जाता है कि क्या इस साल वर्षा आंकड़े के मुताबिक होगी, यानी जो पूर्ति है इस बार के मौसम में वो पूरी हो पाएगी बारिश की या नहीं?
हाँ जी बिल्कुल बुशरा, जिस तरह से उम्मीद जताई जा रही है, क्योंकि जून महीने में जितनी बारिश होनी चाहिए थी उतनी अब तक नहीं हुई है। अभी पूरे औसत औसतन जो आंकड़े निकाले उसमें इकतीस फीसदी कम बारिश हुई है। हालांकि एक अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार बारिश अच्छी होगी, लेकिन अल नीनो और दूसरे जो इफेक्ट है, प्रभाव पड़ेंगे, उसकी वजह से बारिश औसत से कम होने के आसार जताए जा रहे हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ की बात करें तो आमतौर पर छत्तीसगढ़ में जितनी बारिश होनी चाहिए उतनी हर साल हो जाती है लगभग, और इस बार भी उम्मीद की जा रही है कि उतनी बारिश होनी चाहिए। अभी जिस तरह से मानसून आया है, बस्तर से इसकी शुरुआत हुई और खास करके गुरुवार को प्रवेश किया और शुक्रवार को आ, काफी जगहों पर बस्तर में बारिश हुई है और आज भी आ, बहुत जगह पर बारिश की संभावना जताई जा रही है और अति वर्षा की भी चेतावनी मौसम विभाग की ओर से जारी की गई। खास करके जो बस्तर के इलाका है जिसमें बीजापुर, नारायणपुर, sukma के अलावा फिर कांकेर और ये फिर होते हुए इधर से फिर धमतरी, गरियाबंद सहित तमाम जगहों पर भारी बारिश के अनुमान जताए जा रहे हैं। इसके अलावा फिर मैदानी क्षेत्रों की बात करें तो खास करके durg और रायपुर संभाग में ही बारिश आज देर शाम तक पहुंचने के अनुमान लगाए जा रहे हैं और खास करके कल तक पूरे प्रदेश में मानसून के जो बारिश है वो होने की संभावना मौसम विभाग की ओर से जताई जा रही है, जिससे कहीं ना कहीं लोगों को राहत मिली है और एक उम्मीद की जा रही थी कि इस बार मानसून काफी देर से आई है तो लोगों लोग चाह रहे हैं कि अच्छी बारिश हो और जो दिक्कतें हैं खास करके किसानों को जो फसल बुआई में देरी हो रही है, दस दिन वैसे भी लेट चल रहा है, तो इससे फसल की बुआई की जो तैयारी में जुट चुके किसान और खास करके जो मानसून के भरोसे फसल लगाई जाती है धान की ज्यादातर जगहों पे, वो बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं इस मानसून का और ये आ जाने के बाद लोगों को एक राहत मिल रही है और खास करके गर्मियों से भी लोगों को काफी राहत मिली है। जिस तरह से पारा चढ़ा हुआ था उससे भी लोगों को काफी निजात मिली है। अब देखना होगा कि मानसून मौसम विभाग जिस तरह से उम्मीद जता रही है कि इस बार बारिश काफी होगी, हालांकि अल नीनो जैसे कुछ इफेक्ट बता रहे हैं जिसकी वजह से बारिश पिछले बरस की तुलना में कम होने की संभावना जताई जा रही है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि इस बार शुरुआती जो मौसम मानसून है वो लेट से, भले देर से आई है, लेकिन एक अच्छी बारिश होगी जिससे लोगों को काफी राहत मिलेगी। जी।
चलिए दिलीप, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।